Hello everyone, I'm my colleague. I hope you all are fine. Today's subject is English. Today's topic means fact value. And we have my textbook page here, which I will tell you. So, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. A, B, C, D, E, L, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Here's our article. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Now, let's go, text book number 66. They are mixed with words. Look at the pictures and write the first letter to complete the words. तो पहले हैं तो कोण बताएगा पहले कुण सा पिछर है हमने ओर नुख कर लिया ही क्षीमद ओष्ए तो हमें क्या करना है यहां से हमें प्लिट कर देना है उसके बार बस का पिक्चर है तो यहां पर B बना देना है BUS उसके बाद fire तो हमें यहां पर क्या बना देना है F इसके बाद नीचे यहां पर है art तो हमें यहां पर A लिखना है फिर यहां पर है bicycle तो क्या आएगा B B Y C L यानि bicycle फिर यहां पर हमें H बना देना है तो क्या हो गया होन चलो नीचे क्या है locate the object and connect them to the capital letters and small letters that they begin with यानि कि हमें जहां से start होता है यहां से capital letter से भी हमें joint करना है और small letter से भी हमें joint करना है देखो सबसे पहले क्या है यहां पर E है तो E से क्या होगा E से eagle होगा क्या होगा eagle यहां से हम यह joint कर देते हैं यहां small e से भी यहां joint कर देते हैं फिर है B तो B for ball यहां पर B यहां है और G for क्या होगा gold तो यहां इसके साथ joint कर देते हैं small g यहां पर लास्ट में बचा F, यह 4 फीस तो यहां पे भी यह 4 फीस है तो चलो यह हमारी आपको textbook में यह complete करना है notebook में आपको क्या homework में करना है देखो इसे ही आपको HW करके और आज की date mention करके A to T, इसे दोनों साथ में आपको इसे homework में करना है Thank you